दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को डिवाली की बहुत बहुत शुब कामना हैं, आपकी सभी मनुकामना पूरी हो और आपके जीवन में हमेशा खुशाली बनी रहें तो आज की वीडियो है कुछ ऐसे प्लांट्स की जो हमारे घर को खुशुरत बनाते ही हैं, साथ साथ हमारे घर की हवा को भी शुद्ध बना देते हैं, और साथ में एक बहुत ही पॉजटिव वाइप्स हमारे घर में बनी रहती हैं इन पौधों को लगाने से, तो कुछ ऐसे यही 12, करीब 12 प्लांट्स में आपको बताऊंगी, नाम बताऊंगी, जो एयर प्यूरिफाई भी करते हैं, हवा शुद्ध करते हैं हमारे घर की और साथ ही साथ सुन्दर्ता बनाए रखते हैं, तो दिवाली में आप इन प्लांट्स से अपनी घरों की सजावत स़रूर करे दोस्तों सबसे पहले जो प्लांट है, जो mostly सभी घरों में पा जाता है, वो है मनी प्लांट, तो बहुत सारे वाराइटी में आता है मनी प्लांट, तो यह आप अपनी घर में लगा सकता है, बहुत अच्छा प्लांट होता है, प्यूरिफाई करनी के लिए, साथ में होता है यह waji लखी बैंबू जो आप घर के अंदर भी लगा सकते हैं तो यह जो मैं सारे प्लांट बता रहे ही हैं आपके घर की हवा को शुद्ध बनाए रहते हैं और फिर इसके बाद आता है यह जीजी प्लांट तो ZZ plant भी बहुत ही hardy plant होता है और घर के अंदर भी बहुत ही अच्छे से यह चलता है और बाहर लगा रहे हैं तो ऐसी जगर पे रखना होता है जहां इस पे धूपना लगे बहुत ही hardy plant होता है और air purifier plant होता है पर next plant है यह syngonium plant तो सिंगोनियम प्लांत भी वेराइटी में आता है कुछ चोटे चोटे पतों वाली वेराइटी भी आते हैं तो ये वही बहुत air purifying quality होती ही इस प्लांट की सुन्दरता के साथ ये आपके घर के अंदर की हवा भी शुत करता है क्योंकि आप उसको अंदर भी लगा सकते हैं ए spider plant भी बहुत ही अच्छा एक air purifier plant होता है तो दोस्तों जैसे की दिवाली के आसपास हवा में pollution जादा हो जाता है pollutants बढ़ जाते हैं तो इन plants को लगाने से ये purify करते हैं आपके घर की हवा और वैसे भी सालों साल भर भी हम जैसे अंदर use करते रहते हैं chemical वाले products तो वह भी यह absorb कर लेते हैं हवा में रहते हैं pollutants जो हमें दिखाई नहीं देते हैं तो वह यह साफ करते हैं और यह next plant है snake plant यह snake plant भी बहुत ही अच्छा एक air purifying plant होता है mother-in-law tongue भी कहा जाता है तो अगर यह बहुत अंदर भी लगा सकते हैं आप अपने घर में क्योंकि बहुत कम light की अवश्यक्ता होती है तो बहुत ही अच्छा यह oxygen level बढ़ाता है हमारे घर की और next plant है तुलसी plant तो तुलसी plant तो जो इंडियन हाउसफोल्ड में लगाया ही जाता है सभी लोग लगाना पसंद करते हैं तो क्योंकि इसके यह औशदी गुणों से भरा होता है तो औशदी गुणों के साथ-साथ यह हमारे oxygen भी प्रदान करता है इसलिए बहुत पुराने समय से ही जुलसी का पौधा आंगन में लगाया जाता है हमारे tradition में इंडियन tradition में तो कि ऐसी मानिता है कि यह कम से कम 20 घंटे तो oxygen देता ही है एक दिन में तो उसको भी जरूर लगाए नेक्स प्लांट यह एरेक का पांप तो बहुत ही सुंदर होने के साथ-साथ यह और बह प्लांट होता है कम डारेक्ट धूप में नहीं रखा जाता है तो यह भी बहुत ही अच्छा air purifier plant है और दिवाली की decoration ले भी यह बहुत ही अच्छा एक प्लांट है तो आपकी देवाली के decoration में चार्चांद लगा देगा तो कई तरह से आपकी इन प्लांट को लगा सकते है ceramic pots में लगाने से और अगर इंडो लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे तो इस तरह से यह मैंने spider plant लगा रखे हैं यह ceramic में तो इस तरह से आप अलग-अलग तरीके सोच के अपने अंदर के decor में इन plants को शामिल कर सकते हैं और next plant है यह phylo dendron का plant तो दोस्थों यह बहुत ही hardy plant होता है इस पर मेरी वीडियो सभी जो plants में दिख्यान पर अलग से separate videos भी है यह बहुत ही अच्छा air purifying plant होता है इसको भी कम light की जरुवत होती है इन सभी plants को आप अंदर बहा कहीं भी लगा सकते हैं और यह भी बहुत ही अच्छा air purifying plant होता है दोस्थों next plant है य एक हवाशुत करने वाला plant होता है और इसको आप घर के अंदर भी लगा सकते हैं क्योंकि कम bright light की ही आवशकता होती है डारेक्ट sunlight में नहीं रखा जाता है पीस लिली के पौधों को भी तो यह भी बहुत ही अच्छा एक plant होता है और साथ ही सफेद फूल भी देता है तो दो इसको भी आप जरूर शामिल करें अपने घर में तो इस पे एक मैंने वीडियो भी बनाया था बहुत साल पहले एलोवेरा एज एर प्यूरिफाइंग प्लांट तो डिटेल में जानना हो कैसे यह शुद्ध करता हुआ तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा तो यह अलोवेरा के प्लांट असानी से लग भी जाते हैं तो दोस्तों जो हम यह प्लांट से अपने घर के अंदर लगाते हैं तो यह हमारे घर के अंदर की हुमिडिटी भी बनाये रखते हैं क्योंगी ज्यादा ड्राइए एर भी हमारे यह रेस्पिरेटर सिस्टम के लिए अच्छी नहीं होती है तो एक नमी बनाये रहते हैं घर की अंदर की जो वातावरों उतास में नमी बनाये रहते हैं तो इस तरह से भी हमारे जो घर की एर क्वालिटी होती है वो थोड़ी इंप्रूव होती है ज्यादा ड्राइ जो एर होती है हमारे सास के लिए अच्छी हैं जादा लोगों को पता नहीं होंगे लेकिन नासा की स्टडी में पढ़ा जाता है कि क्राइस अच्छे हाउस प्लांट्स होते हैं जो हमारे एयर को क्लीन करते हैं लेकिन इनको आपको धूफ वाली जगह पे लगाना पड़ेगा तो आज कल दिवाली के टैम पे इस समय बह वाश शुध करते हैं ईनको ना ही लेक्ट्रिस टी की जडरूवत है और एक विकल अनवियमन्ट् Mackin बहरे जड़ा सकते हैं यह एक अच्छा béर्फ इन प्रनट्स होता है इसमें लाल कलर की फूलते हैं फिलौल भी यहां अच्छी धूप आती हो तो इस तरह से आपकी दिवाली की डेकोरेशन भी हो जाएंगी और साथ ही साथ आपके घर की हवा भी शुद्ध होगी और दोस्तों नेक्स्ट प्लांट है एर प्यूरिफाइंग प्लांट का नाम है चाइनीज एवर ग्रीन तो दोस्तों यह भ और हामफुल पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं और मैं उनको एब्जॉर्फ करता है तो यह भी आप अपनी घर में जरूर शामिल करें तो यह भी इंडोर आउट्डोर आप दोनों जगा सकते हैं आउट्डोर लगा रहे हैं तो इसको धूप से बचाना है तेज धूप में नहीं रखना है तो यह भी बहुत ही अच्छा एडिशन है आपके घर के लिए तो दिवाली में अगर आप अंदर लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा डेकोरेशन इससे आप कर सकते हैं अपने घर के लिए तो दोस्तों आप भी इस तरह से इन प्लांट्स को लगा के अपन तो दोस्तों यह थी आज की इनफोर्मेशन होप करते हैं आप सभी को पसंद रहे होगी फिर मिलती किसी और वीडियो के साथ तब तक लिए बाई टेक कियर एंट हपी दिवाली